कहिए आप बहुत बड़े ग्यानी हों जी और मेरे कुछ प्रसन हैं आपसे जिस परकार आप ये कोंबिनेशन देख रहे हैं को भई यो चेला बड़ा गुरू जोटा पंडित मांगे राम में लखमी चंद मैं भी योई बात थी पंडित मांगे राम दो साल बड़ा था लखम मेरे कुछ सवाल हैं हां क्या आप उनके जवाब दे सकते हों मैं सवाल सुनना चाहूंगा पहले अगर मुझे समझ में आये तो मैं देने की जरूर कोशिश करूँगा कोशिश करोगे बिलकुल तो सुनिए मेरे सवाल हाँ बिलकुल खोल कोशिए हाए गुरू जी ऐसा ग्याने सिखा दे कोई गावणियां ही गादे ओ गुरू जी ऐसा ग्याने सिखा दे कोई गावणियां ही गादे के गुरू जी ऐसा ग्यान सिखा दे कोई गावणियां ही गादे सजनों ग्यान लड़ेगा और जोर पड़ेगा सवाल सुनना साइद आपने कदे इसे सवाल नी सुने होंगे किस परकार से आईए वा अश्ट भुजी किसी की पुत्री जिने करी सहता चोरा की उस सादू का नामें बता जिने करी सवारी मोरा की है गुरू जी पाणी में आगी लगा दे कोई कावन आई गा दे ओ गुरू जी मेरी बाच्छनों एक बार अपने सवाल दुवारा दो राओ के बहमाता की मात बता दे सास बता दे गौरा की गौरा मतलब पारवती की सास कोण है बहमाता की मात कोण है हाँ और आगे बताओ सीव संकर का गुरू बता फिर बात करूंगा ओ राकी शीव जो कि पूरी प्रत्वी का पूरी स्रश्टी का पूरे संसार का गुरू है उसका गुरू कोण है अश्ट भुजी किसकी पुत्री जिन करी साहता चोरा की और उस साधू का नाम बता जिन करी सा सवारी मोरा की सवारी मोरा की तो जवाब सुन ले अपने कहते अर्या बे माता की मात गायत्री अनुशूया सास गोरा की सती अन्सूया की परिक्षा लेने के लिए सती अन्सूया की कुटी में पहुंचे और जाके सादू के बेस में अलग जगाई अनुसुया माता बहार आई और बोली कहिए सादू जी क्या चाहते हैं तो सजनों ब्रह्मा विश्णू मेज़ों की सादू के बेस में बढ़े हुए थे उन्होंने ये सर्त रखी के माई हम आपके आज से बिख्षा जब लेंगे आप नगन होके पूरे कपड़े वस्तर अपने सारे लत्य उतार का में बिख्षा दोगी तो हम आपके आज से दान लेंगे वरना उल्टे चले जाएंगे आपको पाप लगेगा सजनों सती अनुशुया ने इतनी बड़ी सती थी अपने सत दर्म के तेज से ब्रह्मा विष्णु महेश तिन्नू देव छेट्च महिने के बच्चे बणा दे बच्चे बणा के और पालने में लिटा के अपनी दुद्धी प्या दी इस प्रकार दर्म की माता उनकी पारवती की सासु अनुसया के लाई हां बिलकोल चाइए है हां ओर भूज अरपे माता की मात गायतरी अनुशुया सासगो ना की शिव संकर का गुरू अंगिरा बात करेने तु ओराखी अश्ट बुजी अरे अश्ट बुजी ब्रहमा की पुतरी जिनकरी साहता चोडा की बालक नात ऐसा साधू जो करे सवारी मोरा की है गुरू ने हो गुरू ने जाने कब आगे लगाया मने तो ने सवा में गाया बाई बाप के ब्या में बना भी चोला वो लड़का किते आया कर राक्ष से कबे से देवता कौन से युग जी मने आया उड़े अनधन के भंडार भरे वो छिका नहीं भूका ठाया पिरले कितनी बारिस होगी पीवन ने न जली पाया हाए गुरू जी बेली धरा में किला कर देख़े का बन आही का देखना लोगो इशेद समतकार की बात आपने नहीं शुनगी सुनी होगी के बाप के ब्याम बन्या भी सोला वो लड़का किते आया कर राक्सस का बेश देवता कुण से युग जी मनाया अन दन के भंडार भरे वो छिकाने इभू कठाया अर पिरले कितनी बारी सोगी पीवन ने न जल पाया बता दे गुरुजी भी बड़े कठीन सवाल ह विलकुल पर्मने भी असली मानिये अच्छा अरे बाप के ब्याम मैं भी सम पिचोला भी सम भी शम भी चोला नियू बीसम का पिता था शांतनू शांतनू एक दिन नदी के पार घूमने के लिए गया था तो एक मला एक नाविक की बेटी थी जिसका नाम था सत्यवती उसके उपर आसीक हो गया और उस नाविक से जाके कहता है कि अपनी बेटी की साथी मेरे साथ करवा नाविक कहता है कि महराज आपके तो पहले ही आपका बड़ा लड़का है भिशम मेरी लड़की मैं आपके साथ विवातों कर दूगा लेकिन कल को मेरी लड़की की जो संतान होगी वो तेरा जो संतान जो पहले तेरा बड़ा बेटा बिशम है वो तो बनेगा राजा और मेरी जो बेटी की संतान होगी वा नुए नो करना करवनेगी, मैं नहीं करूँगा भ्या, दुखी ओकसान तुनों गराजया, भिसम न अपने बाप ता पूछी नो के बाप के बात है, तो उसने बताई के नुए नुए बात अच्छी बात करी, अर उसी दिन ये परन लिया के मैं आज इवन ब्रह्मचारी रहुगा और जोबी अस्वेह सिंहासन काहोगा मैं अस्थिन आपरका शिंहासन कर सदेर घुला मर हूंगा अर अपने बाप का ब्याव कर गया अफ। हपिजू framework विल्कुल सची बात है गुदूजी बाप के ब्या में विशम विचोला बाप के ब्या में विशम विचोला जो देव लोगते चल आया कर राक्षस का भेश गने स सत्योग में जी मने आया उड़े अन देवता की हारे होई बोच्छी क्या नहीं भूखा ठाया परले कितनी बारिस होगी पीवन ना जले पाया हाई गुरू ने पेडे दरम में भाला आया मने खोले सभा में गाया हाई गुरू जी एसा क्या दर्शिका देखे कावन आई गाते हाँ और काफी नाम पहले सो सो रुपेशे और आदने मेरे फुफाजी शीवरत निया दो जी मान समान करतीन का ते दिल से निवाद हाँ और भी सवाल है ते रे गुरू जी अभी तो बहुत साधारन न सवाल थे और भी कठिन सवाल पूझे और भी कठिन आते रहेंगे तो आच्या हाँ तो भूझ भेर अगले ते वाद बै उस लड़के का नामें बता उस लड़के का नामें बता जो ना माता के पेट पड़ा मात पिताना संग के साथी बे माता ने नहीं घड़ा जनम होवते करी लड़ाई सन मुखना कोई हुया खड़ा जे जे कार हुई किस युग में देवनोग में जिकर छिड़ा जे जे कार हुई किस युग में देवनोग में जिकर छिड़ा है गुरुजी मन का भरा में मिता देखोए कावण आही का दे है गुरुजी एसा ग्यान शिका देखोए कावण आही का दे कोंवपने शिकार हुई किस्यूग में देवलोक में जिकर छोड हैं कोण बता है अरे उस लड़के का नाम गणेश जो नामाता के पेट पड़्या मात पितान संग के साथी बे माता ने नहीं गड़्या उकी गोरा मान करी घड़ाई बे माता ने नहीं गड़्या एक बार पारवती माता की नाने किछ्या उत्पन हुई तो उस टाइम एक गुफा में बढ़के पारवती माता नाने लगी गुफा के कोई दर्वाजा या कोई ऐसा सिस्टम नहीं था तो पारवती माया ने अपने सरीर का मेल मिला के अपना सरीर का मेल उतारके और जो पीली मिटी पंड़ जी आज भी कोई अवन कोई सुब सामगरी कोई पूजा पारवती मीटी जो लेते हैं वो उसी लेते हैं आके उस ते कहन लगे कि आट में गुफा में जाना चाता हूं वो जानता नी था कि यह कोन नुग में नी जाने दूगां बड़ी तगडी गमाशान यू तोया और गमाशान यू तोने के बाद में सिव सेना पूरी अरादी गनेश ने लेकिन अंत में संकर बगवान ने अपन कि आंत करी घडाई भे माताने नहीं गाला कुने जण महाँं ते इकरी लडाक यू ह्वक्यां जय जयकार जय जयकार होन लागी फेरे शेवलोत में झिकरए थे बड़े आदि अ Taxee एक का मतलब ओम, दो, दो का मतलब जमीन और आसमा, तीन लोग, चार, वेद, पाठ, टत्व, छे, शास्त्र, साथ, आठ, बसू, नो, खंड, तस, इंडरी, ग्यारे, रूत्र, बारे, सूर्ये, तहरे, रतन, चोदे, बवन, पंद्रे, तिथी, सोले, सिंगार, सत्रे, विशे, अठारे, पुराण, उन्निस, उपनिशद, और बीस, विश्वेविश भगवान, अगर अच्छे लग ये तो जोर दाताली बजाएं, मानगे गुरुजी, आच्या, और भी सवाल रहेगे, थोड़े से और सवाल रहेगे, करवे भी, करवे, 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 कर अपनी इच्छात, प्रान प्यागिके, लड़की का चोला पाया, उई जवान पड़ी जरूरत, पती मोते ना भ्यार करे वाया, वई जवान पड़ी जरूरत, पती मोते ना भ्यार करे वाया, वई उस लड़की का ना में बता, जिन एक पल में पूतर जाया, पती की सेवा, पती की सेवा करने लागेगी, पुतर का सर तरे वाया, है सिरी लख मी चांद ने साम धा, दे कोई कावर यारी का, है गुरू जी एसा ग्याने सिखा दे, कोई कावर यारी कावर यारी का दे, तेरे सवाल कई ऐसे जो अडवडाट ममन शुने कोने, एक बार फेर दो रापने सवाल, अपनी छाते प्राण त्याक के लड़की का चोल ला पाया, मतलब पहले कोई जीव थार, अपनी इच्छा से मर के फिर लड़की बन गी, बिल्कुल, अच्या, वोही जवान पड़ी जरूर्त पती मोहते ना भ्या करवाया, उस लड़की का नाम बता, जिनने एक पल में पुत्तर जाया, पुत्तर होने की प्रिकिरिया को लगवग नो महिने लगते हैं, लेकिन ऐसी लड़की कौन जिसने एक पल में पुत्तर पैदा गे लिए, और पती की सेवा करण लागी, पुत्तर का सरतर वाया, जिननों ये बात उस टाइम की है, कि जब कोरोव पांड़ों ने युद लड़ा, पांड़ों ने युद जीत लिया, तो पांड़ों ने युद जीतने के बाद मैं एक असुमेग यग करा, जिसमेग दुनिया के सभी रिशी मुनी, सभी मातमा, 33 करोड देवी देवता सारे बुलाए, सब को न्योता लिया, सब को न्योता दिया, कि आज आपको जीमाया जाएगा, आपका बोजण कराया जाएगा, असुमेग यग में सभी बुला लिये, लेकिन एक आदमी नहीं बुलाया, देत्यों का गुरू सुक्राचारिय, वो एक आख तकाना था, वो नहीं बुलाया, अब वो गुस्सा हो गया, कि अगर मुझे नहीं बुलाया, सजनों, बाज का रूप, बाज का रूप बना लिया, शुक्राचारिय ने, जो देत्यों का ग पूरी खीर जैदी लिवना दी उस टाइम रिषी मुनी और जितने भी लोग थे सब अपने काम में वेस्ट थे किसी ना भी साँप निए खीर मपड़ गया एक जीव देख रहा था सुझनों एक मींड की उपर बैठी बैठी देखे के साँप गिर गया और ये भी रिषी आओगे जारे के सारे मरेंगे बहुत बड़ा पाप लगा जब देखे परसाद लेने के लिए उस कडाई के पास आये सब्समें किनून के सामने उबल ती खीर माग गरम घरम खून में खीर में कूणके अर रिष्यों के सामन अपने प्रान त्याग दिए लिशियों ना बड तो उसको उस लड़की उस जो मींड की का जो खराब सरीर था उसको एक गड़े में दबाया नो महीने के बाद जब गड़ा खोले सजनों उसमें लड़की के रूप में वो मींड की ने जनम लिया सब्त रिसी उसकी पालन पोसन और उसको उसकी सेवा करते उसको पालते पोसने जवान हो जाती है वो मींड की जो लड़की बनी थी जवान होगी सजनों उन सब्त रिसीयों के पास में लंका का राजा रावन शिक्षा दिख्षा लेने के लिए करता लड़की के और रावन के प्रेम समध आपस में ने नमटका हो गया तो जो लड़की थी जो मिंड की बनी थी वो गरबती हो जाती है रिशियों ने पुछा कि किसका पाप है तो सुनो उस लड़की ने मंदोदरी नाम था उसका उसने न्यू कह दी कि रावन का है तो रावन के साथ जबरदस्ति मंदोदरी का विवा कर दिया रावन मंदोदरी को अपने पुस्पक विमान में बठा के लेके जा रहा था लंका लेकिन रास्ते में बात सोची कि रहा कुवारी के यो लड़का हो गया यो इसके पेट में गरब है काल न तु लंका जागा गरब वहीं गिर गया एक पल में फुत्तर हो गया बाद में वो गरब किसको जाका मिला किसको जाका मिला अरो जो गरब गिरा था उस परवत उसका आगज चाल के के नाम पड़ा वो बात बता हूंगा आपने शुनिये अपनी एक छाते प्राण त्याग के लड़की का चो ना पाया उई जवान पड़ी जरूरत पती मोते ना ब्याह करेवाया उस लड़की का नाम बता जिने एक पल में पुत्तर जाया पती की सेवा करने लागेगी पुत्तर का सर तरेवाया हाई सीरी लख मी चांदेने साम जादेख्वे गाहा वैन आही का देख्वे आप मैं जवाब देता हूं शुनिये एक मिंड की ने प्रान त्याग के लड़की का चुला पाया कोई जवान पड़ी जरूरत पती मोते ना ब्याह करेवाया वाद जब्रन ठाई ता हड लगाई एक बार फेर सुनले मेरी बार एक मिंड की ने प्रान त्याग दिये उसका कारज सित हो गया मन दोदरी रूप में जनमें लिया फस मो मेरा वन मते हो गया वा जबरन ठाई दाड लगाई एक पल में अंगद हो गया जो किसकी ना परवत पे वो गरभ गिरा था आगे वो लड़का चाल के प्रशिद हो या जिसना में अंगद जिसका रोण पर पावी ने उठ्था नू लोग निए करते अक अंगद कैसा पाव को ने वो यंगद था वाट चबरन ठाई दाड लगाई एक पल में अंगद हो गया रन छेतर में नाती थी कट्या अ तुस उषितरका वते हो गया रन छेतर में नाती थी कट्या शीस पुतर का बंद हो गया वो गुरू ले लितने बेदे बका आया मने तोने सबाब में गाड़ा हॉए गुरू की एसा क्याने सिकाथे कोई कावड़ा